अस्सलामुअलैकुम, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अच्छी हूँ और आप लोगों की खिदमत में एक नई रेसिपी लेकर हाजिर हूँ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। बस मेरी आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि पूरी वीडियो को देखिए, वीडियो को भगाकर या फिर स्किप करके बिल्कुल मत देखिए। आज की जो रेसिपी है वो बहुत ही डिफरेंट है, एकदम अनोखी रेसिपी है गाइस। अगर एक बार हमारे बताए तरीके से बनाकर खा लेंगे तो आप इस रेसिपी के तो पक्के दीवाने हो जाएंगे। जो भी खाएगा बार बार फरमाइश करेगा आपको इस रेसिपी को बनाने के लिए। और बनाना भी बहुत ही आसान है, बिना किसी झंझट के ये रेसिपी मिनटों में बन जाती है। बस यहाँ पर हमें ज़रूरत है chawal ke aate की। तो यहाँ पर हम फ्रेश घर का पिसा हुआ चावल का आटा लिए हैं गाइस। तो देख सकते हैं चावल के आटे को पहले हम छान लेंगे, यानी पहले इसको हम चाल लेते हैं। जैसे हम गेहूं का आटा चालते हैं बिल्कुल बिल्कुल उसी तरीके से हमको इनको चाल लेना है। तो यहाँ पर मैं डेढ़ कप जो है वो चावल का आटा ली हूँ। उसके बाद में अब इसको हम साइड में रखेंगे। तो यहाँ पर मैं एक बड़े साइज का आलू जो है उसको मैं उबाल कर तोड़ ली हूँ, देख सकते हैं। तो अब क्या करेंगे, आलू को मिक्सर वाटी में डालेंगे, ये देखिए। उसके बाद में यहाँ पर मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल दूंगी, लेकिन उससे पहले हमें कुछ ज़रूरी चीज़ें डालनी है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा प्याज बारीक कट करके इसके अंदर डाल देती हूँ। उसके बाद में यहाँ पर मैं तीन जो है बड़े साइज की देख सकते हैं, ये तीखी वाली तीन हमने मिर्ची ली है। तो यहाँ पर मैं पकी वाली मिर्ची का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास पकी वाली है तो ले लीजिए, नहीं तो फिर आप हरी मिर्ची भी ले सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैं जो है मिर्ची को डालकर यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल दूंगी और पानी डालकर अब इसको हम महीन एकदम इसका पेस्ट बना लेते हैं। तो जब तक मैं इनका पेस्ट बना रही हूँ तब तक चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर मैं चावल का आटा ले ली हूँ जिसको हमने छान कर रखा था। उसके बाद में यहाँ पर मैं काला नमक ले ली हूँ। तो काला नमक जो है गाइस, जब हम पीस को रख देते हैं तो वो थोड़ा सी बैठ जाते हैं, यानी उसके अंदर गुठलियाँ पड़ जाती हैं। तो गुठलियों को पहले हम हाथों से तोड़ देंगे। उसके बाद में हम नमक को इसमें डाल दिए हैं। अब इसके अंदर मैं डालूंगी गर्म पानी। गाइस ये गर्म पानी है, हमने कढ़ाई में पहले ही गर्म पानी को रख दिया है गर्म होने के लिए। तो पानी हमारा इतना ज़्यादा गर्म नहीं है, हमने इनको सिर्फ गुनगुना किया है और गुनगुने पानी में हम इनको जो है इस तरीके से घोलेंगे। तो हम गर्म पानी क्यों लिए हैं गाइस, आप सोचेंगे कि हमने आटे को पकाया क्यों नहीं। तो हमें आटा पकाने की ज़रूरत नहीं है, हमें जो चीज़ चाहिए वो हमें गर्म पानी से ही हो जाएगा। यानी जो इसके चावल के जो आटे होते हैं उसके अंदर एक दरदरापन होता है, गेहूं के आटे के अंदर या फिर मैदे के अंदर वो चीज़ नहीं होता है। एक रीढ़ जिसको कहते हैं वो होती है। तो जब हम गर्म पानी डालेंगे ना तो इसकी जो रीढ़ें हैं, दरदरापन है, वो ख़त्म हो जाएगा। अब यहाँ पर जो मैं अपना आलू, मिर्ची, प्याज पीसी हूँ उसका पेस्ट मैं यहाँ पर ले ली हूँ, आप देख सकते हैं। अब उसको हम डाल देंगे अच्छे से मिक्सर वाटी में जितना भी लगा है हमारा आलू का पेस्ट, सारे को अच्छे से चम्मच से साफ कर लेंगे। अब थोड़ा सा मैं इसके अंदर पानी डालूंगी, वही गर्म पानी हमने वापस डाला है।
और अच्छे से हाथों से इनको साफ करके हम इनको दे डाल देंगे। उसके बाद में चलिए अब इनको हम बढ़िया से मिक्स करते हैं, देख सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पर एक अंडा ली हूँ, अंडे को मैं तोड़कर इसके अंदर डाल दूंगी और गाइस हम सारी चीज़ों को बढ़िया से अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर मैं डालूंगी गाइस इसके अंदर जो है वो मैं काली मिर्च डाल देती हूँ। इससे हमारा जो नाश्ता बनेगा बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जायकेदार बनेगा। अब यहाँ पर इसको मैं अच्छे से चम्मच को हाथों से साफ करके और सारी चीज़ों को हाथों से ही मिक्स करूँगी। तो यहाँ पर मैं नॉर्मल नमक जो है वो नहीं डाला है, यहाँ पर मैं काला नमक डाली हूँ, एक अंडा डाली हूँ, आपने देखा है। और उसके बाद में गाइस मैं अपना आलू, मिर्ची, प्याज जो पीसी हूँ उसको मैं इसके अंदर डाल के अब सारी चीज़ों को बढ़िया से अच्छे से हाथों से मिक्स करूँगी, क्योंकि जितने अच्छे से हाथों से मिक्स होगा उतना अच्छे से चम्मच से नहीं होगा, वो हम सबको पता है गाइस। तो यहाँ पर इसको ज़्यादा पतला नहीं करना है, आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं किस तरीके से हमने इनको रखा है, बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी रखना है। अब जब ये घोल कर हो जाएगा मिलाकर, उसके बाद में लास्ट में मैं इसके अंदर डालूंगी जो है खाने वाला सोडा। आप बेकिंग सोडा या फिर इनो कुछ भी डाल सकते हैं। मेरे पास सोडा था तो मैं सोडा डाल दी हूँ गाइस। और सोडा डालकर इनको अच्छे से मैं मिला लूँगी, बढ़िया से इनको फेंटूंगी ताकि इसके अंदर कोई गुठलियाँ ना रहे। तो देख सकते हैं हमने इनको बहुत ही अच्छे से फेंट लिया है गाइस, ये अच्छे से फेंट चुके हैं। अब इसके अंदर कोई लम्स नहीं है। अब इस तरीके से एक गोल साइज का जो दाल वाला चम्मच होता है ना हमारे घर में, उसको लूँगी और उसमें पहले पानी लगाऊंगी। पानी लगाने के बाद में इसको साफ करके अब चलती हूँ मैं गैस की तरफ। चलिए, तेल हमारा गैस के ऊपर पहले से गर्म हो रहा है गाइस। अब हमने चल चलना है, ये क्या करना है, अब इसको हमें पैन के अंदर डाल देना है। आप अपने मन पसंदीदा किसी भी शेप में बना सकते हैं, लेकिन जो शेप हमने बनाया है ये देखने में बहुत ही क्यूट लगता है। अब यहाँ पर मेरे पैन में चार चार पीस आ रहे हैं, देख सकते हैं। तो चार पीस मैं डाल दी हूँ और उसके बाद में अब इनको चम्मच से थोड़ा सा हिला डुला दूंगी। तो देख सकते हैं इसको हमने चावल के आटे से बनाया है, तो ये जो है आपस में चिपक भी नहीं रहे हैं। और चावल का आटा जो हमारा है वो जो है बहुत ही अच्छे से गर्म पानी में हमने पकाया, यानी मिक्स किया था, पकाया था, घोल बनाया था। तो इसके जो रीढ़ होते हैं जिसको हमें गलाना था वो बहुत ही अच्छे से गल चुका है। तो अब इसको हम पलटी करेंगे। तो ऐसा नहीं करना है कि एक बैग आपका एक तरफ से लाल हो जाए तभी आप इसको पलटी करें, नहीं गाइस। आप जैसे एक तरफ से सांवला होगा, गोल्डन कलर आएगा थोड़ा सा, उसके बाद में हमें इसको पलटी कर देना है। और इसी तरीके से पलटी करके गाइस हमें दोनों तरफ से उलट पलट कर बढ़िया से इसको सेक लेना है, जब तक इसके ऊपर अच्छे से कलर नहीं आ जाता। तो आपको पता है हमने कोई कलर नहीं डाला, कोई हल्दी नहीं डाला है, लेकिन फिर भी आप कलर देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा कलर है। और ये ये रेसिपी इतनी सॉफ्ट है, इतनी नरम, इतनी जालीदार है गाइस। अभी मैं आपको दिखाऊंगी तोड़कर लास्ट में।
आप देखेंगे गाइस इतनी नरम है और खाने में इतनी टेस्टी है गाइस कि जब मैं अपने घर में बनाई ना तो मेरे बच्चे तो एक दूसरे के हाथों में से छीनने लगे, इतना टेस्टी ये बना था गाइस। तो चलिए देखते हैं, एक तरफ मैंने वापस से बनाकर देख सकते हैं, एक बार का हमने निकाल लिया है और दूसरी मर्तबा भी हमने इसी तरीके से डालकर इसको भी हमने फ्राई कर लिया है। और इसी तरीके से सारे नाश्ते को हम फ्राई कर लेंगे और फ्राई करने के बाद हम फिर आपको दिखाते हैं। तो प्लीज़ गाइस मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें इस तरीके से वीडियो देखने के लिए। और इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने रिश्तेदारों में, अपने घरों में, व्हाट्सएप ग्रुप पर, ताकि हर किसी को बनाने और खाने का मौका मिले। तो देख सकते हैं मैं इसको सेव करके आपको दिखा रही हूँ। तो इसको खाने के लिए ना हमें किसी सब्जी की ज़रूरत है, ना हमें किसी चटनी की ज़रूरत है गाइस। ये बिल्कुल एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट नरम, थोड़े से तीखे। अच्छा गाइस, मैंने इसके अंदर मिर्ची जो है चीनी नहीं डाला है, यानी मीठा हमने नहीं डाला है। ये तीखे हैं, नमकीन हैं, लेकिन खाने में बहुत ही जायकेदार हैं। ये देखिए, देख सकते हैं ना, कोई नहीं कह पाएगा गाइस, एकदम सॉफ्ट है। खाली हाथ लगाओ ना कि अपने आप ये मतलब भग भग, मतलब से वो बोलते हैं ना कि भुसभुसा सा आलू होता है, टूटता है, बिल्कुल उसी तरीके से टूट रहा है। देख सकते हैं, सिर्फ हाथ लगाने पे ना एकदम ये फट फट निकल रहा है। इसके अंदर जो हमने एक अंडा डाला है, थोड़ा सा हमने सोडा डाला है गाइस, बहुत ही सॉफ्ट हुआ है। बस आप इस तरीकों को अपना कर देखिए, इस तरीके से आप बनाइए गाइस, आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि हमने कितनी बेस्ट रेसिपी आपके साथ में शेयर की है। और ये रेसिपी आप अपने बच्चों के टिफिन में भी देंगे तो बच्चे बहुत ही चाट से खाएंगे। सुबह के जल्दी जल्दी ब्रेकफास्ट नाश्ते में या फिर शाम की हल्की फुल्की भूख में कभी भी आप बनाकर इसको खा सकते हैं। चलिए फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। अस्सलाम वालेकुम।